वन्विभाग के द्वारा गुरुवार की सुबह विनोधवन से दो चीतल तथा एक पाढ़ा को शहीद अश्पा खुलनाखा नो निर्मेत प्राणी उद्यान केंदर में सफलता पूर्वक इस्थानांतरन किया गया आपको बता दें जिला अधिकारी के निर्देशानुसार दस फरवरी से नो निर्मेत प्राणी उद्यान केंदर में जानवरों का आना शुरू करना था जिसको देखते हुए वन्विभाग ने अपनी कारवाई विनोधवन से जानवरों को शिफ्ट करके दी है इसके संबन्द में DFO अविनाश कुमार ने बताया कि आगे भी जानवरों को इस्थाना अंतरण करके प्राणी उद्यान केंदर में लाया जाएगा इस संबन्द में गुरफपुर नियूस से बात करते हुए DFO अविनाश कुमार ने कहा अज हमारे विनोधवन से अर्डी मॉर्निंग दो चीतल और एक पाड़ा विनोधवन से विनोधवन मेंजू से जो मेंजू है वहां के लिए ट्रांसफर कर दी गई है और सक्सेस्फुली इस उपरेशन को किया गया है आगे भी सर जानवर आने है वह तकाज़ा है वह भी ग्राज्वली ग्राज्वली अब लोग इसको सिफ्ट करते रहेंगे एकॉर्डिंटो दे वेदर कंडिशन इसको सिफ्ट करते रहेंगे